अस्सलाम दोस्तों, मेरा नाम Syed Aun है, आप मेरे डिजिटल चैनल्स देख रहे हैं। हाजिर हूँ आपके सामने forex मार्केट्स की latest updates लेके। थोड़ी देर में स्क्रीन शेयर करके डिफरेंट forex मार्केट्स के प्राइस चार्ट्स पे ले जाके ना सिर्फ अपॉर्चुनिटीज़ को हाईलाइट करूंगा आपके लिए, बल्कि overall market trends, context, environments भी डिस्कस हम करेंगे। मेरे कंटेंट में जहाँ पे time to time different trading markets के प्राइस चार्ट्स पे मैं आपको ले जाके अपॉर्चुनिटीज़ को हाईलाइट करता हूँ, वहीं पे मेरा मिशन, गोल, विजन ये है कि इवेंचुअली मेरे देखने वालों को उस जगह पे मैं ले जाऊँ कि जहाँ पे अपने ट्रेडिंग डिसीजंस खुद लेना आप स्टार्ट कर दें। Because as a trader कामयाबी आपको तब मिलेगी जब आप अपने ट्रेडिंग डिसीजंस खुद लेंगे, अपनी अपनी स्ट्रैटेजी आप डेवलप करेंगे। um, साथ ही साथ वो लोग जो कि एक्टिव शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग कर रहे हैं, मेरे कंटेंट में डिफरेंट ट्रेडिंग मार्केट्स की अपडेट्स उनके लिए एक गाइडलाइन प्रोवाइड कर देती है, उनको बता देती है कि भाई डिफरेंट मार्केट्स के ट्रेंड्स ये हैं, विद इन दोज ट्रेंड्स ये की लेवल्स हैं कि जहां पे मार्केट के आने और उन लेवल्स को टेस्ट करने के बाद अगर कैंडल्स की फ़लाँ किस्म की शक्लें बनती हैं तो ये अपॉर्चुनिटी उनको मिल सकती है। तो एक गाइडलाइन मिल जाती है लोगों को जो ख़ास तौर पे इन मार्केट्स के अंदर जिनकी अपडेट्स मैं लेके आ रहा हूँ उनमें शॉर्ट टर्म एक्टिव ट्रेडिंग कर रहे हैं। एंड पे आज का कंटेंट यूजफुल लॉजिकल लगे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कीजिएगा। विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम आए चलें forex मार्केट्स के प्राइस चार्ट्स पे चलते हैं। चलें जी, अपनी स्क्रीन पे आप यूरो यूएसडी का डेली प्राइस चार्ट देख रहे हैं। इससे पहले कि हम यूरो मार्केट की मैपिंग स्टार्ट करें, ये मैं बताता चलूं कि मेरी हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे प्रेफर्ड ब्रोकर का लिंक दिया हुआ है कि जिस लिंक को इस्तेमाल करके आप एक ऐसे प्लेटफॉर्म पे अपना short term trading account setup कर सकते हैं कि जो ना सिर्फ दुनिया का एक वेल रेनाउंड इंटरनेशनल ब्रोकरेज है, बल्कि आपको इस हमारे प्रेफर्ड ब्रोकर के प्लेटफॉर्म पे crypto currency markets, forex markets, stock market, commodity markets और इंडिविजुअल स्टॉक्स को ट्रेड करने की एक्सेस दी जाएगी। यानी एक ही प्लेटफॉर्म के ऊपर चूंकि आपकी short term trading watch list diversified है, और यही मैं रेकमेंड करता हूं कि एक शॉर्ट टर्म ट्रेडर को फ़र्क नहीं पड़ता कि पैसा कहां से आ रहा है, मकसद ये है पैसा आना चाहिए। अब उसके लिए इंपॉर्टेंट ये है कि आपकी short term trading watch list के अंदर क्रिप्टो भी हो, forex भी हो, स्टॉक्स भी हो, कमोडिटीज़ भी हो, ठीक है। और ये जो प्लेटफॉर्म हम, हमारा प्रेफर्ड ब्रोकर है, इसके ऊपर आपको सारी मार्केट्स एक ही प्लेटफॉर्म के ऊपर एक्सेस दी जाएगी ट्रेड करने के लिए। और ख़ास तौर पे मेरा कंटेंट अगर आप पाकिस्तान से देख रहे हो तो पाकिस्तानियों के लिए हमारे प्रेफर्ड ब्रोकर पे जैज़ कैश के ज़रिए फंडिंग और विड्रॉल की फैसिलिटी अवेलेबल है। अब चलते हैं यूरो यूएसडी की मार्केट की तरफ। ये जनाब एक शॉर्ट टर्म बेरिश ट्रेंड आपको यहाँ नजर आ रहा है। नोटेबल बात क्या है, देखें it's all about you identifying trend. हमने ये देखा कि यूरो मार्केट के अंदर एक शॉर्ट टर्म बुलिश ट्रेंड हमें नजर आया कि जो शॉर्ट टर्म बुलिश ट्रेंड के अंदर most recent higher low swing support level ये वाला एरिया पड़ता था। मार्केट ने इस लेवल को डाउन साइड के ऊपर ब्रेक करके एक ऐसा लो प्लेस किया जो पिछले लो से ऊपर नहीं बल्कि नीचे, और फिर ये वाला लो जो पिछले लो से ऊपर नहीं बल्कि नीचे, उसको भी मार्केट ने डाउन साइड के ऊपर जब ब्रेक किया, यहाँ पे ऑफिशियली पहले वाला यूरो मार्केट का जितने भी अरसे से ये जो शॉर्ट टर्म बुलिश ट्रेंड था ये ओवर हो गया, ऑफिशियली खत्म हो गया और इसकी ऑपोजिट डायरेक्शन में नया बुलिश ट्रेंड आ गया कि जिस नए बुलिश ट्रेंड के आने की कॉन्फर्मेशन के बाद मार्केट ने ये वाला पर्टिकुलर लेवल जहां मैं मेरे माउस का कर्सर नोट करें, इस लेवल को जब मार्केट ने इनवैलिडेट किया, उसी लेवल पे मार्केट ने पुल बैक देके इनसाइड बार पैटर्न बनाया और ब्रेक डाउन करके नीचे, और उसके बाद फिर पुल बैक दिया, बेरिश पिन बार सिग्नल दिया और आप देखें कितना वायलेंटली मार्केट डाउन साइड के ऊपर गया। अब इसके अंदर की जो अपडेट मैंने आपको दी है, इसमें हमने क्या किया, इसमें हमने महज ट्रेंड शिफ्ट को डिस्कस किया, बस और कुछ नहीं किया। यानी हमने सिर्फ ये देखा कि भाई जो पहले वाला बेरिश, पहले वाला जो बुलिश ट्रेंड था, उस बुलिश ट्रेंड के खात्मे का जो खात्मे की रिस्पॉन्सिबिलिटी इस लेवल की इनवैलिडेशन के ऊपर थी, ये लेवल इनवैलिडेट हुआ। इनवैलिडेट होने के बाद यहाँ पे एक ऐसा लो प्लेस हुआ जो पिछले लो से ऊपर नहीं बल्कि नीचे बन गया। बिकॉज इस बुलिश ट्रेंड में आप पहले वाले नोट करें, हर हाई हर लो पिछले लो से ऊपर था, लेकिन यहाँ पे नीचे बना। और जब मार्केट ने इस लो को जो पिछले लो से ऊपर नहीं बल्कि नीचे है, इसको जब नीचे इनवैलिडेट कर दिया तो ऑफिशियली बुलिश ट्रेंड खत्म होकर उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में बेरिश ट्रेंड आ गया। अब मार्केट ने पुल बैक उसी लेवल पे दिया और यहाँ पे देखें डाउनसाइड मूव देने के बाद पुल बैक और फिर बेरिश पिन बार कैंडल की वो शक्ल जो मैंने बेशतर वीडियोस के अंदर जिसके ऊपर बात की है कि जो कीमतों के गिरने का क्लू दे रही है, बेसिकली ये बेरिश पिन बार है, सॉरी बेरिश पिन बार कि जो हायर प्राइसेस को रिजेक्ट कर रही है और उसके ब्रेक, उसके ट्रिगर होने के नतीजे में आप देखें कितना ज़बरदस्त कोलैप्स डाउन साइड के ऊपर आपको मिला है। अब ये है चार्ट रीडिंग कि जहां पे आपको सप्लाई एंड डिमांड का पता लग रहा है कि सप्लाई एंड डिमांड शिफ्ट कहां पे आपको मिल रहा है, ट्रेंड्स जो है वो क्या बन रहे हैं, सप्लाई अग्रेसिव हो रही है या फिर डिमांड अग्रेसिव हो रही है। बेरिश ट्रेंड क्या होता है, सप्लाई अग्रेसिव होती है, डिमांड बुलिश ट्रेंड में डिमांड अग्रेसिव होती है, ठीक है। तो यूरो मार्केट के अंदर जनाब पुल बैक के ऊपर अब हमारे पास लेवल्स कौन से हैं यूरो मार्केट में काम करने के लिए। हमारे पास पुल बैक हम वेट करेंगे, market all the way upside के ऊपर पुल बैक दे, पुल बैक देने के बाद one point zero six three four ये वाला पहला लेवल है कि जिसके ऊपर अगर मार्केट पुल बैक देके कीमतों के ट्रेंड की डायरेक्शन में मूव होने के क्लू देने वाली कैंडल की शक्लें यानी कि सेलिंग सेटअप सिग्नल अगर हमें मिलते हैं तो उसके ऊपर हम काम कर सकते हैं। नेक्स्ट मार्केट जीबीपी यूएसडी, वही वाली बात जीबीपी यूएसडी में, ऑल्दो हमारे पास ये देखिए ब्रॉडर कंसोलिडेशन रेंजेस हमारे पास यहाँ पे हैं, लेकिन अपसाइड पे रेंज ब्रेक हुई और ये बुलिश ट्रेंड की कंटिन्यूएशन में ये वाला पर्टिकुलर लेवल था क्योंकि जो most recent higher low swing support area market ने इसको डाउन साइड के ऊपर ब्रेक किया। वही यूरो वाली कहानी, ब्रेक करने के बाद एक ऐसा लो प्लेस कर दिया जो पिछले लो से ऊपर नहीं बल्कि नीचे बना, और उसके बाद जब ये वाला लो जो पिछले लो से ऊपर नहीं बल्कि नीचे बना, मार्केट ने इसको भी इनवैलिडेट किया तो यहाँ पे बेरिश ट्रेंड कंफर्म हो गया, बुलिश ट्रेंड ओवर हो गया और उसी पे पुल बैक देने के बाद डाउन साइड डंप हमें देखने को मिला। और अब हमारे पास जो एरिया है जहां से पहली अटेम्प्ट हम करेंगे इस मार्केट को सेल करने की, वो ये वाला पर्टिकुलर एरिया है जो पहले वाले बुलिश ट्रेंड के अंदर एक ज़बरदस्त सपोर्ट लेवल था और अपने ब्रेकडाउन के बाद यहाँ पे वही पर्टिकुलर लेवल अब एक रेजिस्टेंस एरिया बन गया और वहाँ पे मार्केट अगर पुल बैक देती है 1.23 यहाँ पे ट्रेंड की डायरेक्शन में कीमतों के मूव होने के क्लू देने वाली कैंडल की शक्लें, सेलिंग सेट सेटअप सिग्नल्स को हम तलाश करेंगे। नेक्स्ट मार्केट यूएसडी जेपीवाई, जेपीवाई के अंदर सुपर बुलिश ट्रेंड आपको काफी अरसे से नजर आ रहा है। With in that bullish trend यहाँ पे जितनी भी हमें शॉर्ट टर्म कंसोलिडेशंस मिली हैं, इवेंचुअली ट्रेंड की डायरेक्शन में वो कंसोलिडेशंस अपसाइड के ऊपर ब्रेक हुई हैं। रिसेंटली ये इनसाइड बार पैटर्न जिसके ऊपर बेशतर वीडियोस में मैंने अपनी बात की है, इस पर्टिकुलर पैटर्न को मैंने बाय सेल साइड के ऊपर अपनी मुख्तलिफ ट्रेडिंग मार्केट्स की अपडेट्स के अंदर इस पैटर्न के आने के बाद जो अपॉर्चुनिटीज़ बनी है उनको हाईलाइट किया है। बड़ा ज़बरदस्त ब्रेकआउट आपको मिला। यहाँ पे यूएसडी जेपीवाई के अंदर ऑब्वियसली पुल बैक के ऊपर हमें काम करना है। लेवल मैंने आपको हाईलाइट कर दिया 145.10 से 145.90, ये पूरा बैंड आपके सामने है। दो ऑप्शन थे, या तो ये 21 और 22 सितंबर की जो कैंडल है ये बुलिश इनसाइड बार ब्रेकआउट है, इसकी रेंज में अगर मार्केट यहाँ पे आती है तो यहाँ पे बाय लिमिट के साथ बाय कर लो और 21 सितंबर की कैंडल के नीचे अपना स्टॉप दे दो। पहली ट्राई आप, पहला चांस ये है कि हमें हम ये ले सकते हैं इस बुलिश ट्रेंड में खुद को ऑनबोर्ड करने के लिए। दूसरा ऑप्शन ये है कि डीपर पुल बैक का वेट करो, ऑल द वे मार्केट 145.10 और 145.90 के एरिया पे आके शॉर्ट टर्म बुलिश ट्रेंड की डायरेक्शन में कीमतों के उठने के क्लू देने वाली कैंडल की शक्ल आपको देती है अगर price action buying setup signal, तो इस पर काम किया जा सकता है। उसके बाद है जी ऑस्ट्रेलियन डॉलर। ऑस्ट्रेलियन डॉलर एक शॉर्ट टर्म रेंज में ओवरऑल बेरिश डोमिनेंस थोड़ी बहुत हमें नजर आ रही है, इनसाइड बार पैटर्न यहाँ पे बन रहा है। विद इन दैट रेंज ये वाला पर्टिकुलर लेवल है, हायर एक्सट्रीम इस रेंज की, यहाँ से हमने सेल करना है। ये लेवल बनता है 0.6516 का और ये वाला लेवल जहाँ से मल्टीपल टाइम मार्केट अपसाइड के ऊपर गई है, यहाँ से अगर कोई अच्छा बाइंग सिग्नल आपको मिलता है, कैंडल की वो शक्ल जो कि प्रॉमिसिंग हो, वेल फॉर्म्ड हो और कीमतों के उठने के क्लू उठने का क्लू दे रही हो, तो उसके ऊपर अपसाइड के ऊपर बाइंग की जा सकती है। तो ये रेंज अपने ऑस्ट्रेलियन डॉलर के प्राइस चार्ट के ऊपर आप मार्क कर लो। तो ये मैंने आपके सामने तकरीबन चार forex मार्केट्स हैं, इनको आज डिस्कस किया। अब आ, मेरे प्राइवेट ट्रेडिंग और लर्निंग ग्रुप के अंदर डेली बेसिस के ऊपर इन डिफरेंट मार्केट्स की रेगुलर अपडेट को शेयर किया जा रहा होता है। बिकॉज होता क्या है कि जब इन मार्केट्स से रिलेटेड अपडेट्स देने के लिए इस तरह की शॉर्ट वीडियोस प्रोड्यूस की जाती हैं तो उनमें एक प्रॉपर प्रोसेस होता है कि वीडियो पहले बनती है, उसके बाद प्रोडक्शन में जाती है, उसके बाद इवेंचुअली अपलोड होती है। आ, तो टाइमली अपडेट इन वीडियोस के थ्रू आपको मिलती है, लेकिन उतनी टाइमली नहीं मिल सकती जितनी आपको अगर आप मेरे प्राइवेट ट्रेडिंग और लर्निंग ग्रुप का हिस्सा हो वहाँ पे आपको मिलेगी। अपनी स्क्रीन पे आप मेरा डिस्कॉर्ड ग्रुप देख रहे हैं, जहाँ पे ना सिर्फ आपको रेगुलर बेसिस पे डिफरेंट ट्रेडिंग मार्केट्स जिनमें forex stocks, crypto commodity markets हैं, उनकी अपडेट्स मिला करेंगी, बल्कि ट्रेडिंग कोर्स भी आप कर सकेंगे कि जिन कॉन्सेप्ट strategies को इस्तेमाल करते हो डिफरेंट ट्रेडिंग मार्केट्स के प्राइस चार्ट्स पे आपको ले जाके मैं अपना एनालिसिस शेयर करता हूँ। तमाम कॉन्सेप्ट strategies को आसान उर्दू हिंदी ज़बान के मुख्तलिफ लेक्चर्स के ज़रिए मैंने अपने ट्रेडिंग कोर्स के अंदर आपको समझाने सिखाने की कोशिश की है। आपको डेली बेसिस के ऊपर डिफरेंट ट्रेडिंग मार्केट्स जिनमें forex stocks, crypto commodity markets हैं, उनकी अपॉर्चुनिटीज़ को बड़े ऑर्गेनाइज तरीके से as a trade signal group के अंदर आपको दिया जाएगा। डेली बेसिस के ऊपर जो हमारे लाइव स्ट्रीम्स होते हैं, लाइव सेशंस होते हैं, उनका आप हिस्सा बन सकते हो। ग्रुप ज्वाइनिंग प्रोसेस बहुत आसान है। आपने क्या करना है, हमारी ऑफिशियल Website Syed Aun dot com के ऊपर जाओ, ट्रेडिंग कोर्स एंड सिग्नल्स की टैब पे आपने क्लिक करना है। इस पेज को स्क्रॉल डाउन करके डिटेल में ग्रुप ज्वाइनिंग प्रोसेस यहाँ पे लिखा हुआ है और साथ ही एक डिटेल डेडिकेटेड वीडियो यहाँ पे दी हुई है जो एक्सप्लेन करेगी आपको स्क्रीन शेयर करके कि किस तरीके से आप मेरा प्राइवेट ट्रेडिंग और लर्निंग ग्रुप ज्वाइन करके अपने बिगिनिंग ट्रेडिंग और लर्निंग करियर को प्रोफेशनल और नेक्स्ट लेवल पर लेके जा सकते हो। अगर आज के कॉन्टेंट ने आपके वक्त में वैल्यू ऐड की हो, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कीजिएगा। अपना ख्याल रखें, मुझे इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़।